हाँ जी भाई नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Standup Classes में। तो कैसे हैं आप सब, उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे। तो दोस्तों समय हो चुका है हमारे Current Affairs के स्पेशल क्लास का और हमारी ये स्पेशल क्लास का पार्ट सेवन है। तो चलिए आप लोग फटाफट क्लास में जुड़ जाइए। चलिए क्वेश्चंस देखना शुरू करते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये सारे क्वेश्चंस आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से यानी नेवी और एयरफोर्स के एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बेहद महत्वपूर्ण है। तो रिक्वेस्ट करता हूँ कि प्लीज़ वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, कोई क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए। तो चलिए फटाफट चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक कर दीजिए। चलिए क्लास शुरू करते हैं। तो भाई आज के क्लास का जो सबसे पहला और सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन है वो है कि हाल ही में किस देश ने Rudram first anti radiation missile का सफल परीक्षण किया है। हंड्रेड परसेंट ये एग्जाम में आ सकता है, इसे कहीं नोट कर लीजिएगा, वरना बाद में मुझे मत कहिएगा कि आपने बताया नहीं था। ठीक है, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या है एक बार फिर से देख लीजिए। हाल ही में किस देश ने Rudram first anti radiation missile का सफल परीक्षण किया है? किस देश ने किया है? भारत ने किया है। और इन सब मामलों में भारत काफ़ी आगे निकल रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री स्वर्ण स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने मुख्यमंत्री स्वर्ण स्वरोजगार योजना का शुभारंभ किया है? उत्तराखंड राज्य सरकार ने किया है ऐसा। ठीक है, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, देखिएगा काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जो है जरूर ध्यान दीजिएगा। किस राज्य सरकार की कैबिनेट ने राजधानी यानी दिल्ली में ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी को मंजूरी दी है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो अब राजधानी में यानी दिल्ली में जो है ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी चलेगी। ठीक है, और इसको मंजूरी किसने दी है? दिल्ली के राज्य सरकार की कैबिनेट ने दी है। ठीक है, याद कर लीजिएगा किसने दिया है? दिल्ली राज्य सरकार की कैबिनेट ने दिया है। और क्या होगा उसके अकॉर्डिंग? ट्री ट्रांसप्लांटेशन पॉलिसी चलाई जाएगी दिल्ली में। ठीक है, चलिए तो ये किसने दिया है? ऑप्शन नंबर डी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, दिल्ली राज्य सरकार की कैबिनेट ने दिया है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका, शांति के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 निम्न में से किसे प्रदान किया गया है? कई बार ये क्वेश्चन मैं आपको पढ़ा चुका हूँ। ठीक है, अभी पिछले Current Affairs में मैंने ये क्वेश्चन आपको पढ़ाया था, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये नहीं पता है तो कुछ नहीं पता होगा। तो शांति के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 निम्न में से किसे प्रदान किया गया है? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। किसे? वर्ल्ड फूड प्रोग्राम को। ऑप्शन नंबर ये हमारा बिल्कुल करेक्ट है, याद कर लीजिएगा। तो शांति के लिए नोबेल पुरस्कार 2020 किसे प्रदान किया गया है? World food programme. Option number A हमारा बिल्कुल करेक्ट है, हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, नहीं आएगा तो फिर आके मुझसे कहिएगा सर क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आया था। ठीक है ना, नोट कर लीजिएगा इसे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। उससे पहले मैं आप सभी को एक चीज़ बता दूं स्टूडेंट्स कि अनअकैडमी के प्लस कोर्सेज में, ठीक है, एयरफोर्स की बेहतर से बेहतर तैयारी करने के लिए नए प्रैक्टिस सेट कोर्सेज शुरू किए गए हैं, जहाँ पे टॉप लेवल के जो आपके एजुकेटर्स हैं वो डेली नए नए प्रैक्टिस सेट करा रहे हैं। तो आप भी प्लस कोर्सेज के सब्सक्रिप्शन लेकर के अपने एयरफोर्स की तैयारी बेहतर कर सकते हैं। तो उसके बारे में एक सब्सक्रिप्शन कैसे लेना है प्लस कोर्सेज का, वो मैं आपको लास्ट में बता दूंगा और कितनी छूट मिलेगी। तो यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो जरूर लीजिएगा और लास्ट में देख लीजिएगा कैसे सब्सक्रिप्शन लेना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत और अमेरिका के बाद निम्न में से किस देश ने टिकटॉक ऐप को बैन कर दिया? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, भारत में टिकटॉक बैन हुआ, फिर उसके बाद अमेरिका में हुआ, इसके बाद एक और देश में जो है टिकटॉक को बैन किया गया है। किस देश में जरा बताइए मुझे। तो वो है आपका पाकिस्तान। ठीक है, पाकिस्तान में भी जो है टिकटॉक को बैन कर दिया गया है, याद कर लीजिएगा। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है, किस राज्य ने देश में पहला हर घर जल राज्य बनने का अनूठा गौरव हासिल किया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। मतलब इस राज्य में जो है हर घर जो है जल पहुंचा दिया गया है पाइपलाइन के थ्रू। ठीक ना, तो इस इसको एक जो है वो दिया गया है, गौरव हासिल हुआ है, ठीक ना। किस लिए? हर घर जल का जो है इसे गौरव हासिल हुआ है, क्योंकि अभी ये ऐसा पहला राज्य है जहाँ पे ऐसी सुविधा दी गई है, ठीक है। तो कौन सा राज्य है वो जहाँ पे हर घर जल योजना के लिए जो है उसे अनूठा गौरव हासिल हुआ है? कौन सा राज्य है वो? तो वो है आपका गोवा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, याद कर लीजिएगा, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे जितने भी क्वेश्चन हैं आपके एग्जाम लेवल के क्वेश्चन हैं, आप नहीं कह सकते कि ये क्वेश्चन एग्जाम में नहीं आएंगे, बिल्कुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो अगला क्वेश्चन है, ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये भी ध्यान दीजिएगा। फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन की तरफ से भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग के लिए चुना गया है? काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो फाउंडेशन फॉर एनवायरमेंट एजुकेशन की तरफ से भारत के कितने समुद्री तटों को ब्लू फ्लैग के लिए चुना गया है? कितने समुद्री तटों को? टोटल आठ। कितने? आठ, ठीक है, याद कर लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने जनगणना विद्या कनुका योजना लॉन्च की है? देख लीजिए, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। तो हाल ही में किस राज्य सरकार ने जगना विद्या कनुका योजना लॉन्च की है? कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? किस राज्य सरकार ने ऐसा किया है? तो वो किया गया है आंध्र प्रदेश राज्य सरकार द्वारा, ठीक है। तो अब ये जगना जो है विद्या कनुका योजना क्या है, इसके बारे में डिटेल नहीं पता है, अगले जो है वीडियो में मैं आपको इसके बारे में पूरा डिटेल बता दूंगा कि ये योजना क्या है, ठीक ना। लेकिन ये क्वेश्चन आ सकता है, याद कर लीजिएगा हंड्रेड परसेंट, ठीक ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, लेसेंट रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश साल 2050 तक जापान को पीछे छोड़ दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन जाएगा? अब देखिए मैं आपको बता दूं, ये क्वेश्चन हर जगह देखने को लिए मिल रहा है, ठीक है, कई बार एग्जाम में भी आ चुका है, तो प्लीज़ इसको याद जरूर कर लीजिएगा। तो लेसेंट रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश साल जो है 2050 तक जापान को पीछे छोड़ छोड़कर जो है दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था वाला देश बन जाएगा? कौन सा देश है वो? वो है आपका भारत, ठीक है। तो ये दावा किया जा रहा है, ठीक है, फिलहाल तो ये रिपोर्ट अभी लेसेंट की है, तो लेसेंट की रिपोर्ट के अनुसार ये दावा किया गया है कि 2050 तक जो है भारत जापान को भी पीछे छोड़ देगा अर्थव्यवस्था के मामले में, और तीसरी जो है सबसे बड़ी देश हो जाएगा, तीसरा सबसे बड़ा देश हो जाएगा अर्थव्यवस्था के मामले में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने वर्चुअल समारोह में राजमाता विजया राजे सिंधिया की जयंती पर उनके सम्मान में कितने रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिए कितने रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया है और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा। हंड्रेड परसेंट ये क्वेश्चन आ सकता है, एयरफोर्स वाले बिल्कुल ध्यान देंगे। कितने रुपए का जो है स्मारक सिक्का जारी किया गया है, किसके, देख लीजिए किसके जो है जयंती पे, राजमाता विजया राधे राजे सिंधिया के जो है जयंती पे, ठीक है, याद कर लीजिएगा, राजमाता विजया राजे सिंधिया। तो इनके सम्मान में जो है कितने रुपए का स्मारक सिक्का जारी किया गया है, कितने, वो है आपका सौ रुपए का, ठीक है, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर भी हमारा बिल्कुल करेक्ट है। चलिए next question, so next question is, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा तैयार निम्न में से कितने पुलों का एक साथ उद्घाटन किया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो रक्षा मंत्री ने सॉरी रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने जो है बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा तैयार निम्न में से कितने पुलों को एक साथ उद्घाटन किया है, कितने पुलों का? तो टोटल जो है चौवालीस पुलों का एक साथ उद्घाटन किया गया है। किसके लिए? बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन द्वारा किया गया है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में जल परीक्षण के लिए मोबाइल वैन सेवा शुरू की है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो मोबाइल वैन सेवा, वैन मतलब क्या होता है? गाड़ी होता है, ठीक है। तो किस राज्य सरकार ने हाल ही में जल परीक्षण के लिए मोबाइल वैन सेवा शुरू की है? किस राज्य सरकार द्वारा किया गया है? तो ये किया गया हरियाणा राज्य सरकार द्वारा। किसके द्वारा? हरियाणा राज्य सरकार द्वारा। हंड्रेड परसेंट आ सकता है एग्जाम में, याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन और नेक्स्ट क्वेश्चन इस संयुक्त राष्ट्र की तरफ से जारी एक ताजा रिपोर्ट के अनुसार जलवायु आपदाओं में सबसे ज्यादा प्रभावित होने वाले देशों में से जो है भारत निम्न में से किस स्थान पे है? अब देखिए, जो जल जलवायु आपदा आते हैं ना, मतलब जो नेचुरल आपदाएं आती है, नेचुरल जो है जलवायु से संबंधित जो आपदाएं होती है ना, तो अभी संयुक्त राष्ट्र की तरफ से एक रिपोर्ट जारी किया गया है, ताज़ा रिपोर्ट है ये, ठीक है, मतलब हाल ही में जारी किया गया है। तो उसके अकॉर्डिंग जो जलवायु आपदाएं आती हैं, तो जलवायु आपदाओं की वजह से जो है भारत निम्न में से किस स्थान पे है प्रभावित होने वाला, ठीक है, मतलब जो है प्रभावित होने वाले देशों में भारत निम्न में से किस स्थान पे है जलवायु आपदाओं से किस स्थान पे है? तो वह है आपका तीसरे स्थान पे। किस स्थान पे? तीसरे स्थान पे, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर सी हमारा बिल्कुल करेक्ट है, हंड्रेड परसेंट एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, निम्न में से कौन सा राज्य अपने सभी पब्लिक स्कूलों में हाईटेक क्लासरूम बनाने का पहला राज्य बन गया है? काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये ऐसा पहला राज्य है जिसने अभी अपने जो है सभी पब्लिक स्कूलों में हाईटेक क्लासरूम बनाने का रिकॉर्ड तोड़ा है, ठीक है, और ये ऐसा ऐसा करने वाला देश का पहला राज्य बन गया है। तो कौन सा राज्य है वो? चलिए मैं आपको बता देता हूँ, वो है आपका केरल, ठीक है। और वैसे भी केरल की लिटरेसी रेट आप देख ही सकते हैं, ninety eight percent, ninety nine nine percent जो है लिटरेसी रेट है केरल की, तो उसकी बात ही अलग है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सरकारी नौकरियों में 33% महिला आरक्षण को मंजूरी दे दी है? वाह, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देख लीजिए, मतलब कि महिला आरक्षण पे 33% महिला आरक्षण दिया जाएगा, ठीक है, सरकारी नौकरियों पे। और ऐसा कर, करने वाला कौन सा राज्य सबसे पहला राज्य है, किस राज्य सरकार ने ऐसा किया है, जरा बताइए मुझे। तो ये किया गया है किसके द्वारा? पंजाब राज्य सरकार द्वारा, ठीक है, याद कर लीजिएगा, ऑप्शन नंबर ये हमारा बिल्कुल करेक्ट है। तो मतलब कि स्टेट लेवल पे यदि कोई वैकेंसी निकलती है पंजाब में, तो वहाँ की महिलाओं को टोटल 33% की छूट दी जाएगी। कितनी? 33%, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। तो हमारा अगला प्रश्न है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और ये हमारे क्लास का लास्ट क्वेश्चन है आप सभी के लिए, मतलब जितने भी लोग देख रहे हैं ना उन सभी के लिए है ये हमारा लास्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस। तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाएगा, जरा बताइए मुझे। क्वेश्चन नंबर सोलह है, ठीक है, तो सोलह का सही आंसर क्या हो जाएगा? इक्कीस सितंबर हो जाएगा। क्या हो जाएगा? इक्कीस सितंबर, ध्यान दीजिएगा। चलिए, तो 21 सितंबर को जो है हर साल अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस मनाया जाता है। बाकी वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और जो मैंने प्लस सब्सक्रिप्शन के बारे में बात किया था अनअकैडमी के, उसके बारे में मैं बता देता हूँ कैसे लेना है। यदि आप अफोर्ड कर सकते हैं तो रिक्वेस्ट है कि प्लस कोर्सेज का सब्सक्रिप्शन लीजिए और वहाँ पे जो भी डेली प्रैक्टिस सेट कोर्सेज चलाए जा रहे हैं उन्हें देखिए और अपनी तैयारी बेहतर कीजिए और एग्जाम बेहतर दे करके आइए। सो चलिए देख लेते हैं।
तो दोस्तों मैं आप सभी को बता दूं कि अनअकैडमी पे प्लस कोर्सेज में पेड प्रैक्टिस सेट कोर्स शुरू हो चुका है। जी हाँ दोस्तों, ये पेड प्रैक्टिस सेट कोर्स जो है एयरफोर्स और नेवी के लिए शुरू किया गया है। तो जिनका भी एयरफोर्स का एग्जाम नवंबर के फर्स्ट वीक में होने वाला है वो इन पेड सब्सक्रिप्शन कोर्सेज को ले सकते हैं और अनअकैडमी के प्लस कोर्स का फ़ायदा उठा करके अपनी एग्जाम तैयारी को और भी बेहतर बना सकते हैं। और आपको पता ही है कि यहाँ पे अनअकैडमी पे प्लस कोर्सेज में जो है फिजिक्स के रामस्वरूप ज्ञानी सर जैसे टीचर हैं और साथ में जो है मैथमेटिक्स के आपके मयंक अग्रवाल जैसे टीचर भी मौजूद हैं। सो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे जो दिया हुआ है सब्सक्रिप्शन के जो है कॉस्ट दिए हुए हैं कोर्सेज के सब्सक्रिप्शन के। अगर आप एक महीने का लेते हैं तो सोलह सौ रुपये पड़ेगा, तीन महीने का लेते हैं तो मात्र तेरह सौ तैंतीस रुपये पर मंथ पड़ेगा, यानी चार हज़ार में जो है आपको टोटल तीन महीने का मिल जाएगा। वहीं बात कर लें छः महीने का यदि आप लेते हैं तो एक हज़ार सड़सठ रुपये जो है पर मंथ पड़ेगा, जो कि टोटल जो है छः हज़ार चार सौ के लगभग जो है छः महीने का आपको मिल जाएगा। और साथ में यदि जो है यहाँ पे हमारा एक कूपन कोड है Standup Classes, यदि आप यूज करते हैं तो इन तीनों कोर्सेज में, तीनों क्या ये जो आपके पांच कोर्सेज दिख रहे हैं, पांचों कोर्सेज में आपको जो है दस दस परसेंट का जो है छूट मिल जाएगा। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैंने जो है सिलेक्ट कर लिया, चलिए छः महीने का जो है कोई एक जो है सब्सक्रिप्शन कोर्स मैं सेलेक्ट करता हूँ और इसे कंटिन्यू कर देता हूँ। इसे मैं आपको नेवी और एयरफोर्स और एनडीए तीनों के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो ये देखिए यहाँ पे क्या कह रहा है, जो है इंटर रेफरल कोड यहाँ पे अप्लाई करने के लिए दे रहा है। तो टोटल कॉस्ट मुझे कितना पड़ रहा है, छः हज़ार चार सौ रुपये, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रेफरल कोड यूज कर लेता हूँ, Standup Classes मुझे यूज करना है। ये देखिए मैंने Standup Classes यूज कर लिया, ठीक है। और जैसे ही मैं अप्लाई करता हूँ आप देख सकते हैं रेफरल कोड अप्लाई हो चुका है और दस परसेंट की यहाँ पे मुझे छूट मिल चुकी है। ये सिर्फ पाँच हज़ार सात सौ साठ रुपये का ये कोर्स मुझे पड़ेगा। सो जिनका भी फाइनेंशियल कंडीशन अच्छा है और जो अपनी तैयारी बेहतर करना चाहते हैं वो यहाँ से जो है इस सब्सक्रिप्शन कोर्सेज को जो है ले सकते हैं प्रोसीड टू पेमेंट करके। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।